Divya Darshan YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किडनी जब खराब हो जाती है तो इसका इलाज कैसे किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, ये वीडियो जिनकी किडनी खराब हो गई है उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इस वीडियो को आप ध्यान से पूरा देखिएगा। यह सवाल हर उस व्यक्ति के लिए मायने रखता है जो किडनी की बीमारी से पीड़ित होता है, क्योंकि इस दौरान उसे काफ़ी सारी परेशानियों से गुजरना पड़ता है। इसी कारण उसे ऐसे तरीकों की तलाश रहती है जिसके माध्यम से वह किडनी की बीमारी का इलाज कर सके। तो चलिए अब जान लेते हैं कि खराब किडनी को इलाज करने की कौन-कौन से तरीके होते हैं। पहला, ब्लड टेस्ट करना। कई बार डॉक्टर किडनी खराब होने का इलाज करने के लिए ब्लड टेस्ट करा सकते हैं। ब्लड टेस्ट के माध्यम से डॉक्टर इस बात का पता लगाने की कोशिश करते हैं कि किसी व्यक्ति के खून में इस बीमारी का कितना असर हुआ है। मूत्र की जांच करना। खराब किडनी का मूत्र में होने वाले असर का पता लगाना भी इस किडनी की बीमारी का इलाज करने का ही एक तरीका है। एमआरआई या सीटी स्कैन करना। किडनी की बेहतरीन तस्वीर प्राप्त करने के लिए अक्सर एमआरआई या सीटी स्कैन को भी किया जाता है। इन टेस्टों से डॉक्टर किडनी में मौजूद ब्लॉकेज को देखने और उसके बाद बेहतरीन इलाज करने में समर्थ हो पाते हैं। किडनी डायलिसिस करना। खराब किडनी का इलाज कई बार किडनी डायलिसिस के द्वारा भी किया जाता है। किडनी ट्रांसप्लांट करना। जब किडनी की बीमारी का इलाज किसी भी अन्य तरीके से नहीं हो पाता है, उस स्थिति में डॉक्टर किडनी ट्रांसप्लांट करने की सलाह देता है। किडनी ट्रांसप्लांट की प्रक्रिया में खराब किडनी को सेहतमंद किडनी से बदला जाता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने आपको बताया कि किडनी जब खराब हो जाती है तो उसका इलाज किन-किन तरीकों से किया जाता है। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को आप लाइक कर दें अगर आपको अच्छी लगी हो तो, और आप हमें कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लें।